हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ आपका पर्टनल टेनर अजी सिंग और आपका बेलकम है मेरे टेक्निकल डोज यूट्यूब चैनल के उपर और आज हम एक नए टेक्निकल डोज एजेंडे के साथ आए हैं जो के है हमारा FTP सर्वर तो FTP server के बारे में जैसा के हम लोगों को पता है या जो जानते हैं या फिर हम लोग इससे पहले नहीं जानते हैं तो आज हम जानेंगे FTP server के बारे में के वाड़ इस दा FTP server यूज आफ FTP server या फिर उसको कैसे configure करते हैं सर्वर के अंदर ठीक है तो चलिए देखते हैं अब कि FTP क्या होता है तो FTP क्या होता है उसके लिए चलिए हम देखते हैं अभी FTP is the file transfer protocol FTP क्या होता हमारा file transfer protocol है तो जो के हमारा file transfer protocol ओकी चलिए इंटरनेट पर file को आदान प्रदान करने के लिए आम तोर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है ठीक है FTP data transfer को को सक्षम करने के लिए या फिर कहा जाए तो FTP का उपयोग जो है हम internet के उबर files को एक जगे से दूसरी जगे तक exchange करने के लिए यह कहा जाए इसलिए करते हैं या फिर कहा जाए तो FTP यूज्ट टू अप्लोड और download files from the internet or network internet और network तो FTP जो होता है हमारा client server architecture को follow करता जिसमें FTP एक server होता है और एक FTP client होता है जिसके लिए हम सुरक्षित करने के लिए SSL या TLS का उपयोग करते हैं ताके हमारा FTP server जो है थोड़ा सा secure रहे तो अगर हम main मुद्धे की बात करते हैं जो के हमारा FTP है तो FTP is basically used to transfer file one place to another place one place to another place इसके लिए हम FTP का उपयोग करते हैं तो चलिए देखते common usage of internet usage of FTP sorry internet नहीं के अगर आपको website के बारे में पता है यह जो हम लोग website वगरा internet पर देखते हैं या जो open करते हैं तो यह सारे के सारे जो हमारे website हैं या जो हमारे article होते हैं ठीक है यह सारे के सारे किसी ने किसी जगे तो store होते होगे तो यह सारे यहां पर store होते हैं उसको हम कह सकते हैं FTP server जहां पर यह सारी files store होती है जिसको FTP server कहा जाता है ठीक है तो FTP server यह हमारा होता है FTP को हमारे दो भागों में विवाजित किया गया है एक होता है एनो नुमस सर्वर और दूसरा होता नौन एनोनुमस सर्वर Anonymous FTP या Non Anonymous FTP क्या है तो FTP का अत्यादे common प्रियोग Anonymous Server है FTP साइट जो Anonymous Anonymous एक तरह से अगर हम बात करते हैं तो आप लोग Anonymous के बारे में YouTube पर जाके देख सकते हैं तो Anonymous एक ऐसा user होता है या फिर कहा जाए तो Anonymous एक hacking group है इसके लिए access करने लिए password की आवस्चिकता नहीं होती है तो आपको केवल Anonymous के रूप में login करना है तथा email address password की तरह enter करना रहता है इसमें बस इतना सा का रहता है अगर आप FTP पर इसके लिए login करते हैं तो यह मैं आपको करके दिखाऊंगा और दूसरा है Non Anonymous Server name and password से login करना पड़ता है ठीक है तो types of FTP client types of FTP client कौन कौन से है FTP server तो हमें पता है कि जहां पर हमारे सारे file को store गिया जाता है वो हमारा FTP server होता है मगर जो लोग FTP server को use करते हैं उनको हम FTP client FTP client devices कहते हैं ठीक है तो कही अलग-लग FTP client है जिने आप internet से download कर सकते हैं इसके अलावा ठीक है कुछ आप पैसे देकर paid भी कर सकते हैं ठीक है जिसमें कुछ popular FTP client आपको यहां नाम देख रहे हैं जैसे file jila, cyber duck, fire FTP, bin SCP और हमारे transmit नाम के कुछ application से जिने आप internet पर download करके install करेंगे तो आपका device as a FTP client काम करने लगेगा ठीक है अब बात आती है how to upload file with FTP FTP server पर हम files को कैसे upload करते हैं ठीक है तो हमारे computer से जो web pages host किये जाते हैं इसके दो तरीके हैं या तो आप सीधे browser में browser open करके file को upload कर सकते हैं या फिर थर्ड पार्टी जो भी जिन software के बारे में भी हमने इधर बात करी file जिला हो गया cyber duck हो गया इन software के through भी हम अपनी files को FTP server के उपर upload कर सकते हैं ठीक है तो चलिए देखते हैं इस चीज को हम लैब में कैसे परफर्म करेंगे गाइस गाइस चलिए लैब में देखेंगे के हम कैसे configure करेंगे हमारे FTP server को सर्वत 2012 या सूले के अंदर तो चलिए देखते हैं इसको अपने इस लैब के part नमबर दो में और यह theoretical वीडियो था FTP के बारे में गाइस तो okay and bye bye